आपको पता है संतरे खाने के साथ साथ उसके छिलके बहुत ही ज़्यादा काम में आते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, एक कढ़ाई लेना है, कढ़ाई के अंदर जैसे ही पानी आप डाल दोगे ना, उसके अंदर उबाल आने लग जाए, तब आप क्या करें दोस्तों, इस संतरे के छिलके को आप छिलके डाल दें कढ़ाई के अंदर और संतरे खा लें। ऐसा क्यों कर रहा हूँ मैं आपको ज़रूर बताऊँगा, लेकिन आप सबसे पहले दो संतरे ले लें। अब पहला संतरा तो हमने छील के तैयार कर लिया, देखिए कुछ इस तरीके से। आप चाहें तो इसके ऊपर की जो छोटे मोटे परत हैं वो भी हटा कर आप इसके अंदर रख सकते हैं कढ़ाई के अंदर। और हमने दूसरा संतरा ले लिया, तब भी आपको क्या करना है, उसी तरीके से छील कर कढ़ाई के अंदर आपको डाल देना है इस तरीके से। अब इसके इतने अनगिनत फ़ायदे हैं दोस्तों, आप देखकर हैरान हो जाओगे कि मात्र संतरे के छिलके से आप इतना बड़ा काम कर सकते हैं। मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, लेकिन आप संतरे के छिलकों को इस तरीके से छील कर कढ़ाई के अंदर डाल दीजिए। और ध्यान रहे दोस्तों, जो आप संतरे के छिलके डालोगे कढ़ाई के अंदर, वो पानी गर्म हो, उबला हुआ पानी हो, तभी उसके अंदर डालें। अब देखिए सारा संतरे का छिलका तो हमने डाल दिया। अब हमें क्या करना है दोस्तों, इन छिलके को आपको पानी के साथ अच्छी तरीके से मिला लेना है। अब जब तक ये मिक्स होता है दोस्तों, आपको क्या करना है, दो मिनट के लिए रुक जाना है और जब तक ये मिक्स होगा इसके अंदर डाल देना है विनेगर। विनेगर आपके पास ना हो तो दोस्तों इसके अंदर इनो डाल सकते हैं, लेकिन आप डाल दीजिए इसके अंदर विनेगर। विनेगर से इतना ज़्यादा फ़ायदा होगा दोस्तों, और ये वाला tips आपके ढेरों सारे पैसे बचाकर तैयार करेगा। साथ में इसके अंदर कुछ डाल दीजिए आप डिटर्जेंट, आप इस तरीके से डाल दीजिए डिटर्जेंट, देखोगे कितना बढ़िया तरीके से झाग बन जाएगा। मात्र थोड़े से आपको डिटर्जेंट से देखोगे कितना बढ़िया झाग बनकर इसके अंदर तैयार होगा। और इसके अंदर एक बढ़िया उबाल दिला लेना है, और उबाल दिलाने के साथ साथ इसके अंदर आपको डाल देना है नमक। नमक इसलिए डाल रहे हैं दोस्तों, थोड़ी सी ये टाइट और कड़क बन सके और जल्दी से जल्दी ये पावरफुल और शक्तिशाली tips बनकर तैयार हो सके। अब इन सारे मटेरियल को आपको क्या करना है, अच्छी तरीके से मिला लेना है। अब देखिए दोस्तों कितना तगड़ा झाग इससे निकल कर आ रहा है। इसके अंदर जैसे जैसे उबाल आएगा दोस्तों, उतना ही ज़्यादा ये पावरफुल बनकर तैयार हो जाएगा। लेकिन आपको ध्यान रहे दोस्तों, संतरे के छिलके को ज़्यादा आपको उबालना नहीं है। और जैसे ही इसके अंदर उबाल कंप्लीट होता है दोस्तों, आपके पास पूजा बर्तन होता ना, उसके अंदर काले काले धब्बे जम जाते हैं। अब देखिए एकदम से तो सारा आप हटा नहीं सकते, लेकिन हाँ धीरे धीरे मैं बोल रहा हूँ, आपके बर्तन जैसे आप नए लेके आते हो ना, उससे भी ज़्यादा साफ़ हो जाएगा। आपके किसी भी बर्तन में जिद्दी दाग धब्बे हों तो आप आसानी तरीके से इस तरीके से हटा सकते हैं। लेकिन हमें तो साफ़ करना था पूजा का बर्तन, तो हमने सोचा भाई किस तरीके से साफ़ करा जाए। तो हम संतरे के छिलके को हमने देखा कि ये भी काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होता है, तो हमने संतरे के छिलके से इस tips को बनाकर तैयार किया। अभी आप देखोगे दोस्तों पूजे के जो बर्तन है कि इतना जल्दी और इतना बढ़िया तरीके से साफ़ होकर तैयार होगा और बहुत ही सुंदर तरीके से देखने में लगेगा। और सबसे बड़ी बात बताऊं, जब आप संतरे के छिलके से इसको साफ़ करोगे ना, तो इसके अंदर से जितने भी लम्स हैं ना वो हट जाएंगे और दोबारा आएगा भी नहीं। तो गैस के फ्लेम को बंद कर देना है और थोड़ा सा आपको पानी ठंडा कर लेना है। तो आपको इंतज़ार करना है इस पानी को ठंडा होने तक का।
जब तक आपको क्या करना है, कलछुल की मदद से इन पानी को इसके ऊपर बर्तनों के ऊपर डालते रहना है। अभी देखना दोस्तों कितना बढ़िया तरीके से साफ़ होकर तैयार होगा। ये देखो दोस्तों, अब थोड़ा सा पानी नरम हो चुका है तो हम इसे क्या करेंगे, गैस के चूल्हे के ऊपर से हटा लेंगे। और ये देखिए दोस्तों कितना बढ़िया तरीके से क्लीन हो जाएगा। अब मात्र ऐसे घुमाते घुमाते में ये बढ़िया तरीके से क्लीन हो जाएगा। लेकिन दोस्तों आप देखना कितना बढ़िया तरीके से एक नेट एंड क्लीन होगा। लेकिन उससे पहले आपको इन सारे tips को ठंडा कर लेना है और जैसे ये ठंडा हो जाता है दोस्तों आपको क्या करना है, संतरे के छिलके से आपको इस तरीके से साफ़ कर लेना है। इसीलिए मैंने आपको बोला था कि संतरे का छिलका ज़्यादा आपको गलाना नहीं है, उबालना नहीं है ज़्यादा। ज़्यादा उबल जाता तो ये गल जाता, तो ये हमारे हाथों में पकड़ में नहीं आता। तो इस तरीके से आपको कम उबालना है और संतरे के छिलके से इसको साफ़ करके तैयार करना है इस तरीके से। देखिए अब देखिए 110 परसेंट तो साफ़ नहीं होगा, लेकिन दोस्तों हाँ 85 परसेंट ये साफ़ हो जाएगा। लेकिन हाँ जब आप दूसरी बार ट्राई करोगे तो ये 120 परसेंट साफ़ हो जाएगा। मतलब जैसे जैसे आप इस तरीके से साफ़ करते जाओगे अपने बर्तनों को तो बहुत ही बढ़िया नेट एंड क्लीन साफ़ होगा और दूसरी बार गंद भी जमने वाला नहीं है, क्योंकि उसके ऊपर संतरे का लम्स जम जाता है। तो इसके ऊपर किसी तरीके का गंद भी अब नहीं जमेगा और ये बढ़िया से बढ़िया नेट एंड क्लीन जल्दी साफ़ हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों कितना बढ़िया तरीके से साफ़ हो रहा है और आपके सामने देख सकते हैं कितना बढ़िया इसके अंदर चमक आ चुका है। अब देखिए एक बर्तन को मैं पहले साफ़ करके दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों कितना बढ़िया तरीके से साफ़ हुआ है। मात्र हाथों की मदद से और संतरे की छिलके की मदद से आप इस तरीके से नेट एंड क्लीन बर्तन को साफ़ कर सकते हैं। ये तो पीतल के बर्तन थे दोस्तों, इसलिए थोड़ा सा टाइम लग गया, लेकिन जैसे ही आप खाने वाले स्टील के बर्तन को साफ़ करोगे तो बहुत ही बढ़िया नेट एंड क्लीन साफ़ होगा और इससे भी ज़्यादा बढ़िया रिजल्ट उसके अंदर देखने को मिलेगा। लेकिन हाँ, पूजे वाले बर्तन को जब आप चार से पाँच बार इसी तरीके से तैयार कर लोगे दोस्तों तो और भी ज़्यादा आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आपको ये tips एंड ट्रिक्स कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करना।